Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम degree to radian and radian to degree conversion देख लेंगे तो सबसे पहले क्या है πाई by 15 radians equal to कितने डिगरी यह हमें निकालनी है तो जैसे कि हमें पता है πाई radian equal to 180 degree then 1 radian equal to 180 divided by π तो हमें कितने radians की मान निकालनी है πाई by 15 तो into πाई by 15 तो πाई से πाई cancel out हो जाएगी और अगर हम 15 से 180 को cut दे तो हमारी value आती है 12 तो πाई by 15 याने की 12 degree अब next हम देख लेंगे 50 degree equal to कितने radians है तो क्या करेंगे 180 degree जो कि है उसकी value क्या है πाई तो 1 degree की value क्या आ जाएगी πाई by 180 और यहां पर हमें की मान निकालनी है 50 degree की तो into 50 0 से 0 cancel out हो जाएगी तो यह आज जेगी 5 πाई by 18 तो 50 degree याने की 5 πाई by 18 radian जुआ कितने ऊहाएगी ह।